सीज़न का पहला आम। देखते ही बस लगा आज सबसे पहले बनाऊँगी मैं श्रीखंड, क्योंकि हंग कर्ड बना के रखी थी मैंने। मैं अक्सर ही श्रीखंड बनाती हूँ इलायची वाला, और ये amrakhand puri के साथ बहुत अच्छा लगता है और इसी के साथ है सबकी फेवरेट सब्ज़ी। गर्मियाँ शुरू होते ही आम की बहार शुरू। आम की बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं और ज़्यादातर ये वाला जो मैंगो है, क्या कहेंगे इसको, बादाम, ये वाला ज़्यादा आता है भुसावल में। वैसे तो दशहरी आम सबसे ज़्यादा पसंद है बच्चों को मैंगो शेक के लिए, उसके मैंगो शेक का स्वाद ही अलग होता है। मैंगो का बाहर का जितना भी छिलका है वैसे नाइफ़ से पील कर लो ना, पतला पतला तो निकल जाता है, फिर इसका पल्प निकालना इजी हो जाता है। और श्रीखंड बनाना सबसे ज़्यादा इजी है, बहुत ज़्यादा इजी है। और समर्स में बहुत सारी ऐसी मिठाइयाँ बनती हैं घर में जो अच्छी होती हैं, जल्दी भी बनती हैं खाने के साथ में जब भी आपको कुछ बनाना है तो श्रीखंड भी बहुत ही आसान है बनाना। इसके लिए कुछ खास टिप्स होती हैं, जैसे आप पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल करेंगे तो जल्दी घुल जाती हैं, और यदि आप चीनी पीस रहे हैं उसके साथ आप इलायची डाल करके भी पीस लेते हैं तो पाउडर शुगर रेडी होगा और इसमें इलायची भी रहेगी, तो आपको बाद में अलग से इलायची नहीं कूटनी होगी। तो मैंने चीनी में इलायची डाली है दो तीन और इनका पाउडर बना लिया है। सारा मैंगो का पल्प डाला है ब्लेंडर जार में। ये है AGARO का मल्टी फंक्शनल ब्लेंडर Chopper और Slicer मिक्सर। तो बस इस जार में मैंने डाला है मैंगो पल्प और इसी के साथ पिसी हुई चीनी और इलायची, इनका पूरी प्यूरी रेडी हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, हंग कर्ड लेना है। दही को किसी भी कपड़े में अच्छे से बांध करके किसी वज़नदार चीज़ को ऊपर रख दो तो बर्तन में नीचे पूरा पानी आ जाता है। तो ये पूरा पानी है उसको हम साइड में निकाल लेंगे। उस पानी का आप यूज़ कैसे भी कर सकते हैं, पी भी सकते हैं या कभी रायते वगैरह में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दही में डालेंगे हम मैंगो प्यूरी और पिसी हुई चीनी। एकदम सख्त सी रहती है ये दही शुरू में जब आप कपड़े से निकालते हैं, फिर जैसे जैसे आप इसे फेंटते हैं तो ये सॉफ्ट होती जाती है, क्योंकि पहले जितना पानी निकल जाएगा तो एकदम ड्राई हो जाएगी, तो थोड़ी सी कड़क रहती है और फिर इतना ही ड्राई रखना है तभी वो एकदम थिक बनता है श्रीखंड। यदि आप नॉर्मल प्लेन श्रीखंड बनाना चाहते हैं, जैसे इलायची ज़्यादा सी, केसर इलायची और ड्राई फ्रूट, तो भी आप सेम ऐसे ही बनाएंगे। मैंने मैंगो प्यूरी मिक्स करी तो ये mango shrikhand तैयार हो गया। आप इसे क्या कहते हो, amrakhand या mango shrikhand, क्या बोलते हो मुझे ज़रूर बताना। शुभम को बहुत पसंद है दही की, वैसे उसे ज़्यादातर चीज़ें पसंद है, लस्सी हो, श्रीखंड हो, और ख़ासकर कहीं आप सफ़र में जा रहे हैं ना तो आप ये श्रीखंड बना करके साथ में ले जा सकते हैं और इसके साथ पूरियाँ। बस इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डालने हैं, अपनी पसंद के आप डाल सकते हो। पिस्ता बादाम ज़्यादा अच्छे लगते हैं, मैंने बादाम के कतरन काट करके ऊपर से पूरा डाल दिया है। वैसे आप मिक्स कर सकते हो थोड़े से फेंट करके, इसी में आप केसर भी डाल सकते हो।
आज मैंने नहीं डाला है। जब मैं इलायची वाला बनाती हूँ ना, तब मैं केसर ज़रूर डालती हूँ। इसमें मैंगो का अपना एक अलग ही जायका है, फ्लेवर है, तो इसलिए मैंने उसको बाकी चीज़ों से बहुत मिक्स नहीं किए हैं। अब इसे ना हम कवर कर देंगे इस बोल को और इसे हमें रखना है फ्रिज में। आप एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दो, एकदम मस्त चिल्ड हो जाएगा। पहले भी दही ठंडी ही थी क्योंकि मैंने फ्रिज में ही रखी हुई थी। और अब इसे मैंगो पल्प मिक्स करके भी इसको इस तरीके से कवर कर लेंगे। आप सिल्वर फॉइल ऊपर से लगा सकते हो या फिर कोई भी जैसे इको बेक शीट लगा सकते हो, कुछ भी कवर करके रखो। तो ये मैंने लिड लगा दी है और सिलिकॉन लिड्स आती हैं, वो हर बोल में आप लगा सकते हो ऊपर से फ्रिज में रखने के लिए। तो कवर करके फ्रिज में रख देंगे, जब खाने का टाइम आएगा तब फ्रिज से निकालेंगे इसको। और अब फ्रिज में रखा है श्रीखंड। अब हो रही है रात के खाने की तैयारी। मैं बना रही हूँ matar paneer. कल ही मैंने paneer की recipe आपके साथ शेयर की थी कि होममेड paneer मैं कैसे बनाती हूँ। बस paneer के पीसेस कट कर लिए और यहाँ पर पैन में मैंने सरसों का तेल गरम कर लिया है, अच्छा गरम हो चुका है और इसमें ये पीसेस डाल करके फ्राई कर लेंगे। वैसे आप फ्रेश paneer यूँ भी डाल सकते हैं, लेकिन हल्का सा फ्राई कर लेंगे ना तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। बस हल्का सा फ्राई कर लो, बीच में से ऐसे पलट करके, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है जिससे कि बहुत ज़्यादा कड़क ना हो जाए। अब पैन में से मैंने निकाल के रख दिया है paneer साइड में और अब उसी पैन में चूँकि ऑयल जो मैंने डाला था paneer फ्राई किया है, उसी ऑयल में हम कर लेंगे प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची को भी भून लेंगे। प्याज अदरक पहले से भूनने से ना सॉफ्ट हो जाती है प्याज, कच्चापन ख़त्म हो जाता है और इसकी ग्रेवी का टेक्सचर भी बहुत अच्छा होता है। बस लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची और प्याज रफली चॉप करके दो प्याज डाल करके भून लेंगे। तेल ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, उतने में ही जितने में paneer फ्राई हुआ। और इसके साथ ही सूखी मिर्ची भी डाल देंगे लाल वाली और इसे भी मिक्स करके भून लेंगे। टमाटर भी डालने हैं, जब तक प्याज भुन रही थी यहाँ पर मैंने टमाटर भी काट लिए हैं और टमाटर भी डाल करके भून लेंगे। और इसी टाइम पे हल्का सा नमक डाल करके मिक्स कर लिया। नमक डालने से टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। इनको कवर कर दिया है और आंच को धीमी कर दिया है। भाप में ही एकदम से टमाटर भी सॉफ्ट हो जाते हैं और प्याज भी। ये स्टेप बहुत अच्छा रहता है। आप कभी भी ग्रेवी बना रहे हो ना मसालेदार सब्जियों के लिए, ये बहुत ही अच्छा है। आप सेम ये स्टेप बहुत सारी सब्जियों में कर सकते हैं, ये बहुत अच्छी टिप होती है। अब ये ठंडा होने के बाद ग्राइंडर जार में डालेंगे और इसमें थोड़ा सा ताज़ा धनिया पत्ता डालेंगे या फिर आप डंठल भी डाल सकते हैं धनिया की, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है मसाले में। बस इसका हमने पेस्ट बना लिया है, टोमेटो प्यूरी तैयार हो गई है ब्लेंडर जार में। इसे हम साइड में रख लेंगे। अब अगर बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में सब्ज़ी होती है कई बार तो आप आधी ग्रेवी बना सकते हैं पेस्ट, और आधा आप कच्चा काट के भी paneer डाल सकते हैं।
और जो फ्राई किया हुआ paneer है, इसमें डाली है फ्रोज़न हरी मटर। गर्म पानी में आप हल्का सा नमक डालो और फ्राई किए हुए paneer और फ्रोज़न हरी मटर इसे कुछ देर के लिए ढक के रखो। बस देखो तुरंत ही paneer सॉफ्ट हो जाता है और मटर भी इस टाइम पे अच्छी सी सॉफ्ट हो जाती है, क्योंकि फ्रोज़न जो हरी मटर है वो जल्दी पकती है, लेकिन गर्म पानी में डालने से ही इस स्टेप से ना paneer और मटर दोनों ही सॉफ्ट हो जाता है। अब कढ़ाई में सरसों का तेल गरम करके जीरे डाले हैं, तेज पत्ता और सूखी लाल मिर्ची, और इसी के साथ हमने डाला है ये टोमेटो प्यूरी, जिसमें हमने प्याज, अदरक, लहसुन सारी चीज़ें एक साथ डाल करके पीस के रखी हैं। अब इसी के साथ हम सूखे मसाले डालेंगे, तो मैंने हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर और बहुत थोड़ा सा होममेड गरम मसाला और इसी के साथ ही डाला है किचन किंग मसाला। तो एक छोटी चम्मच जितना किचन किंग मसाला डाले हैं, बाकी मसाले सारे आधे आधे चम्मच डाले हैं और उसमें दो तीन चम्मच पानी डाल करके मिक्स कर लिया, जिससे सूखे मसाले हमारे जले नहीं और मसाला अच्छे से भूनना है मीडियम आंच में। जितना अच्छा मसाला भुनता है सब्ज़ी का टेस्ट उतना ही अच्छा लगता है। अब इसमें दो तीन चम्मच घी डाल दिया है मसाले के ऊपर और घी में डाले हैं कसूरी मेथी एक चम्मच। ये स्टेप बहुत ही बढ़िया होता है, ये टिप इतनी बढ़िया होती है, हर सब्ज़ी का टेस्ट बढ़ा देती है। गरम गरम घी में कसूरी मेथी डालकर मिक्स करके इसे भूनते हैं और जैसे ही मसाला भुन जाता है ना तो घी और तेल सारा सेपरेट सा होने लगता है। गर्म पानी में रखे हुए matar और paneer ये भी डाल देंगे। हमने नमक अभी matar paneer वाले पानी में भी डाला था और टमाटर भूनते समय भी डाला था, इसलिए नमक डालते वक्त हमें इस बात का ध्यान रखना होता है कि ज़्यादा एकदम से नमक ना हो जाए, इसीलिए बस हल्का सा नमक डाल करके आंच को धीमी करके मैंने ढक करके सब्ज़ी पकने दी। और यहाँ पर हम आटा गूँथ रहे हैं, आटे में हल्का सा नमक और सख्त सा आटा तैयार करूँगी क्योंकि आज मैं बना रही हूँ puri. वैसे श्रीखंड के साथ बहुत से लोगों को puri खाना पसंद होता है, आपको श्रीखंड के साथ क्या ज़्यादा पसंद है ज़रूर बताइएगा। वैसे जब भी paneer की सब्ज़ी बनती है तो मैं अक्सर रोटी या पराठे ज़्यादातर बनाती हूँ, रेयर ही होती है कोई फेस्टिवल थाली है तो puri बने, लेकिन चूँकि श्रीखंड है इसलिए मन हुआ कि puri बनाते हैं, तो बच्चे भी बोल रहे हैं puri बनाइएगा मम्मी, तो puri के लिए सख्त सा आटा तैयार करना। यहाँ पर हमारी सब्ज़ी एकदम रेडी हो चुकी है, परफेक्ट। बहुत ज़्यादा गाढ़ी सब्ज़ी मैं नहीं रखती हूँ, वरना फिर वो ठंडे होते होते और ज़्यादा थिक हो जाती है ना, इसीलिए। तो बस सब्ज़ी को मैंने ट्रांसफ़र कर लिया इस बोल में और ऊपर से कटा हुआ धनिया पत्ता भी मिक्स किया था सब्ज़ी में। और यहाँ पर अब मैंने निकाले हैं पापड़। पापड़ की recipe मैंने आपके साथ शेयर की थी, आलू साबूदाने के पापड़, प्लेन पापड़ भी, और ये वाले साबूदाने के पापड़ शुभम को बहुत पसंद है। तो आज मैंने <laughs> काफ़ी दिनों बाद ये पापड़ भी निकाल करके सोचा फ्राई कर लेती हूँ और साथ में ये आलू के पापड़। पापड़ वगैरह जब भी मैं तलती हूँ ना, कढ़ाई रखी हुई, तेल डला है, तो फिर लगता चलो तल के रख दो, और ज़्यादा से फ्राई कर लेती हूँ, भले ही खाया कोई कोई इतने नहीं खाएगा, लेकिन वो रखे रहते हैं डब्बे में, तो इसे कल लंच के टाइम पे रहेंगे। ऐसे एक दो तीन दिन जब बच्चों को कभी भी मन किया तब खाना है, क्योंकि टाइम पे उसी टाइम में मन कर रहा है पापड़ खाने का, फिर थोड़े थोड़े तलने में बड़ी उलझन होती है।
तो इसलिए मैं जब फ्राई करती हूँ ना, थोड़े ज़्यादा से ही फ्राई कर लेती हूँ। और अब बना रहे हैं पूरियाँ तो आटे की थोड़ी थोड़ी सी छोटी छोटी सी बॉल्स बना ली हैं और बस बेलना शुरू किया। यहाँ कढ़ाई में तेल भी गर्म हुआ है और सबसे पहले प्लेटिंग कर लेते हैं। जैसे ही सब्ज़ी डाल दी है, पूरियाँ तैयार हैं। तो आज है श्रीखंड पूरी और matar paneer की सब्ज़ी। आप मुझे बताइएगा ज़रूर कि आपको श्रीखंड किसके साथ खाना ज़्यादा अच्छा लगता है, सूखा, रूखा मतलब केवल श्रीखंड या फिर पूरी के साथ श्रीखंड। वैसे आम रस भी पूरी के साथ बहुत पसंद करते हैं। ये मैंने फ्रिज से निकाला है, एकदम चिल्ड रखा है, बहुत अच्छा है और एकदम थिक बना हुआ है। जैसे मैं इसको स्पून से निकालूँगी ना, बिल्कुल आइसक्रीम जैसा कट होगा पीस। ये देखो, लास्ट ईयर भी बनाया था मैंने, बहुत बार बनाया है ये mango shrikhand recipe ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन ये सीज़न का पहला श्रीखंड बना है घर पे, इसलिए फिर आपके साथ रेसिपी शेयर की। तो आज हमारी समर स्पेशल थाली है mango shrikhand, matar paneer की सब्ज़ी, पूरी और पापड़। और जैसे ही पूरी के लिए एक बार आँच सेट हुई तो वो फटाफट से बननी शुरू हो जाती है, इसीलिए तीन चार पूरियाँ एक साथ पहले बेल के मैं साइड में रख लेती हूँ और एक एक बेलती भी जाती हूँ जैसे जैसे हाथ खाली हुआ और बस एक के बाद एक डालते जाओ। क्योंकि ना जब भी मैं आँच धीमी कर देती हूँ तो फिर मेरे से पूरियाँ फूलती नहीं हैं अच्छे से। एक बार धीमी किया तो पहले तीन चार बेल लिया, फिर एक बार आँच तेज़ करी, फिर फटाफट से वो फूलती जाती हैं और फूली फूली पूरियाँ खाने में ज़्यादा अच्छी लगती हैं, देखने में भी और मज़ा भी आता है जब पूरियाँ फूलती हैं। तो बस मैंने इन लोग को खाने के लिए सबके लिए प्लेट कर ला तैयार कर ली थी, सब खा रहे हैं, गरम गरम पूरियाँ बन गई, सबको पनीर की सब्ज़ी बहुत अच्छी लगी, वो तो हमेशा ही बनती है, लेकिन नया तो ये था श्रीखंड जो सबको बहुत पसंद आया। आप mango shrikhand ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ईजी है। कभी कोई घर में गेस्ट आए या फिर आपको ही कोई स्वीट बनाना है तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि रायता और छाछ तो हमेशा ही बनाते हैं ना। Thanks for watching, bye bye, take.